है ना। आई ट्राइड बट फेल्ड, चलो फेल्ड Csir में फेल जैसा कुछ भी नहीं है। या तो आप सीखते हैं या तो आप जीतते हैं, हारने जैसा कुछ नहीं होता। अगर आपको लग रहा है कि आप कुछ करके फेल या हार रहे हैं, फेल हुए हैं, तो आप फिर बहुत अलग एटीट्यूड में हैं। आप कोई भी चीज करते हैं तो करने के बाद आप या तो जीतेंगे या तो सीखेंगे। मतलब कोई भी चीज, जैसे अगर थॉमस, थॉमस एल्वा एडिसन जो थे, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने इंटरव्यू में यही बोला था कि मैं हजार बार जब फेल हुआ तो हजार बार मुझे यह पता चला कि इस तरीके से बल्ब नहीं बन सकता, ठीक है। या अगर आप किसी रास्ते पे चल रहे हैं और वो रास्ता आपको मंजिल तक नहीं पहुंचाया, तो मुझे यह पता चला कि इस रास्ते से तो मंजिल तक नहीं पहुंचेंगे, कोई और ही रास्ता होगा। आप सीखते हैं अपनी गलतियों से, हारते नहीं है, ठीक है। हारने का मतलब यह है कि आपने उम्मीद छोड़ दी है। और मैं हमेशा एटीट्यूड पे बोलता रहता हूं और लोगों को एटीट्यूड का मतलब ही नहीं समझ। पहले तो कई बच्चे ऐसे जिनको एटीट्यूड का मतलब लग रहा होगा अलग ही चीज, क्योंकि आजकल निब्बा निब्बी टाइप के जो जेनजी जनरेशन है उनको एटीट्यूड का मतलब होता है वो ऐसे होता है ना, वो टिटेरी सा बंदा होता है जिसके बॉडी में जो है वो सिर्फ हड्डियां होती है, हैंगर जैसे शर्ट की तर-, कपड़ा देखोगे तो हैंगर जैसा लटक रहा होता है, ऐसा वो उसका बॉडी टेक्सचर होगा, बाल उसके स्पाइक्स होंगे और अजीबो तरीके का कलर किया होगा। और ज्यादातर ऐसे लोग स्पाइस केटीएम वाला जो बाइक होता है उसको चलाएंगे, और वो भी नॉर्मल नहीं चलाएंगे, वो भी उनका बॉडी पोस्चर ऐसे चलाना होता है, ठीक है। और उसके बाद जो है वो, वो भी नॉर्मल स्ट्रेट रोड पे जो है वो सीधे नहीं चलेगा, वो जो है ऐसे घुमा के लेके चलेगा, ठीक है। और फिर उसे देख के ज्यादातर निब्बा निब्बे टाइप के लोग, वो कूल डूड मैन, ठीक है। तो आदत ज्यादातर ऐसे ही कूल डूड टाइप के लोग होते हैं, ठीक है। और फिर लोग देखते हैं और वो उतरता है, उतर के जाएगा एक चाय की टपरी पे और फिर एक सिगरेट लेगा, धुआं मारेगा और बोलेगा यार क्या मस्त जो है जिंदगी है। आपको लगता है इस बंदे का एटीट्यूड कितना धांसू है, ठीक है। ज्यादातर लोगों को ऐसे लोग पसंद आते, कई लोगों को नहीं भी आते, कई लोगों को ये लोग छपरी लगते हैं, वो तो अपनी अपनी परसेप्शन है, मैं कुछ नहीं बोलूंगा कि छपरी है कि नहीं है, ये आपका अपना परसेप्शन, आप उन्हें क्या मानिए, ठीक है, क्योंकि सबका अपना नजरिया है। मैं सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये एटीट्यूड नहीं है। कुछ लोगों को अब एटीट्यूड, एक कैटेगरी ये होती है कि एटीट्यूड का ये मतलब आता है, दूसरी कैटेगरी होगी कि जिम वगैरह जा रहे हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि ऐसे लोगों को एटीट्यूड लगता है कि वो कोई बंदा जाके दो चार मछलियां फुला लिया ऐसे करके, जिसको वो मछलियां बेचारा वो नहा भी नहीं पाता ढंग से। ऐसा लोग जो इतने मछलियां फुला लेगा वो पीठ में कभी साबुन लगा नहीं सकता है, वो पीठ तक कभी पहुंचेगा ही नहीं, उसकी पीठ हमेशा ही जो है बिना साबुन के धुलेगी डेली। शावर ले लेगा बात ठीक है, लेकिन साबुन या जो भी शावर जेल है वो नहीं सही तरीके से लगा सकता, ठीक है। चार मछलियां लगा लेगा और लड़कियों को लगेगा हाँ यार क्या सही लग रहा है। पेट में दो चार बिस्किट्स निकल आते हैं, कुछ लोग और भी प्रो लेवल के होते हैं तो पेट में दो चार बिस्किट्स निकाल लेते हैं और लड़कियां उसके बाद पागल है, ठीक है, कहती इस बंदे का क्या एटीट्यूड है। वो बंदा जो है इस धरती पे एक तिनका तो हम लेके नहीं जा सकते। ताउम्र जो है हमारे पास देखो क्या है, कुल मिला जुला के हमारे पास सेंसेस ही हैं जो बाकी जानवरों से अलग बनाते हैं। उनमें से एक सेंस है हमारा टंग, मतलब माउथ, जिससे हम खाने को टेस्ट कर सकते हैं। पूरी जिंदगी सैलेड पे बचा ले, बचा, बिचा, मतलब बिता लेता है बेचारा, सैलेड खा खा के, प्रोटीन शेक पी पी के, और फिर ऐसी जिंदगी के बाद जब वो बिस्तर पे लेटे रहेगा अपने आखिरी समय में, क्या सोचेगा कि अरे यार एक दो बर्गर खा लिए होते तो क्या चला जाता। उम्र तो सत्तर पचहत्तर तब भी रहेगी, जो उम्र लिखी है चालीस से सत्तर, जिएगा तो उतना ही, उस ना उससे ज्यादा जिएगा ना कम जिएगा, लेकिन फिर भी कूल डूड बन जाता है। तीसरी कैटेगरी आती है गिटार वाले लोगों की। वो ऐसी कैटेगरी होती है जिनको पढ़ने लिखने से कोई मतलब नहीं है, वो अलग ही मतलब एक शर्ट खोस के एक शर्ट गीला करके गिटार ले लेंगे, बजाते रहेंगे, और लड़कियां पागल। यही है हमारी जिंदगी का अरिजीत सिंह, ठीक है। ये एटीट्यूड नहीं है, ठीक है। चाहे आप बॉडी बना रहे हैं, चाहे आप जो है वो बाइक ऐसे वैसे घुमा रहे हैं, दुनिया को ऐसे हवा में उड़ा रहे हैं, चाहे आप ये दिखा रहे हैं कि यस मेरे पास इतना पैसा है, उतना पैसा है, वो पैसा, एटीट्यूड ये नहीं, ये पर्सनैलिटी होती है। यही आपको एटीट्यूड और पर्सनैलिटी में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। जो आपको एज ए अपीयरेंस दिखता है that is personality. मेरी पर्सनैलिटी ऐसी है, मतलब आप ये जो भी आप देखते हैं वो पर्सनैलिटी है। Attitude is all about thinking, your thought process, ठीक है। जब किसी एक अच्छे व्यक्ति के साथ जब मिलते हो, कई सारे व्यक्ति, ऐसा नहीं कि मेरे को छोड़ के बहुत लोग अच्छे हैं, उनसे जब मिलोगे तो उनकी सोच जो है वो आपको बहुत काबिल तारीफ लगेगी। उनकी बात जब आप सुनोगे तो उन्हें लगेगा कि यार इस बंदे के पास कितना एक्सपीरियंस है, इस बंदे की बातें कितनी सही है और कितना बेस लेवल पे बात कर रहे हैं। कई ऐसे लोग हैं जो बहुत अच्छी बातें करते हैं, बहुत प्रैक्टिकल बातें करते हैं, और हर सिचुएशन में उनके पास कुछ ना कुछ सवाल होता है, कुछ ना कुछ जवाब होता है। वो किसी ना किसी सिचुएशन में आपको होपलेस होने नहीं देंगे। आप अगर होपलेस होगे तो उस, उनके पास कुछ ना कुछ सोल्यूशन होगा। वो हर एक नेगेटिव सिचुएशन में भी कुछ ना कुछ पॉजिटिव सोचने की उम्मीद रखते हैं।
और ऐसे थॉट प्रोसेस ही एक बहुत अच्छे इंसान की क्वालिटी होती है, इंसान की जिसे नीयत बोलते हैं, सोच बोलते हैं, ठीक है। भले ही आप चाहे कितनी भी जो है वो माचो मैन क्यों ना बन जाए, आपकी सोच आपके लाइफ को डिफाइन करती है। क्योंकि अगर आपके ब्रेन को आपकी बॉडी से निकाल के मैं साइड में रख दूं, ठीक है ना, आपके ब्रेन को आपके बॉडी से साइड में निकाल के रख दूं तो आपका हाथ उठ नहीं सकता है। अगर उठेगा भी तो नॉनसेंस मैनर, मतलब कोई कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, जानवर की तरह हो जाएंगे आप। आपकी बॉडी आपके हिसाब से चलती है क्योंकि आपका ब्रेन उसे चलाता है, और एग्जैक्टली आपके ब्रेन ही सब कुछ डिसाइड करते हैं। Your body just performing the action and that action is governed by your thoughts and your thoughts is your attitude. इसीलिए तो पॉजिटिव एटीट्यूड और नेगेटिव होता है कि आप चीजों में देखते क्या हैं। और एटीट्यूड जब भी मैं बोलता हूं और मैं जब भी अपने स्टूडेंट से बस एक ही चीज उम्मीद करता हूं, देखो कोई मेहनत कम करेगा, कोई ज्यादा करेगा, कोई जो है ज्यादा कम कुछ भी करे, कोई पास होगा कोई फेल होगा, लेकिन आपका एटीट्यूड आपको जिंदगी में आगे बढ़ाता है। क्योंकि मेहनत सभी करेगा लेकिन सब क्वालिफाई नहीं होता। नौकरी करोगे जाके लेकिन हर जगह परेशान रहोगे अगर आपकी एटीट्यूड सही नहीं रहेगी। और अगर आपका एटीट्यूड रखे रहोगे तो आप अपने फेलियर में भी कुछ ना कुछ अच्छा ढूंढ निकालोगे। इसीलिए मैं बार-बार एटीट्यूड की बात करता हूं। अभी मैंने किसी को बोला था, हालांकि उन्होंने मुझे बोला कि ऐसा एटीट्यूड नहीं, डर लग रहा है, ये लग रहा है, फलाना ढिमकाना। तो ये जो डर वगैरह वाली चीज है, डर भी एक एटीट्यूड ही है, ठीक है। वो एक एग्जाम को लेकर डरना मतलब निगेटिव एटीट्यूड। आप क्यों डर रहे हो भाई? मतलब जो चीज अभी हुई नहीं, एग्जाम दिसंबर में होने वाला है, अगर आप दिसंबर का टारगेट कर रहे हैं, आप फ्यूचर को 4-5 महीने 6 महीने बाद के फ्यूचर को लेके अभी डर रहे हो, तो इसके नेगेटिव एटीट्यूड ही तो कहेंगे। और उसमें भी क्यों डर रहे हो? अगर आप रिजल्ट पॉजिटिव भी तो आ सकता है, उसको लेके खुश कभी क्यों नहीं होते कि अरे मेरा तो दिसंबर के बाद क्वालिफाई हो जाएगा। कभी पॉजिटिव विजुअलाइजेशन क्यों नहीं करते कि अरे पॉजिटिव क्यों नहीं सोच सकते, उसको लेके कभी खुश क्यों नहीं हो सकते कि अरे यार ये क्वेश्चन आएगा तो कर लेंगे, या ये अच्छा अच्छा क्यों नहीं सोच सकते, अपने ब्रेन को क्यों सिग्नल नहीं मिल सकते कि मेरा हमेशा डिस्क्वालिफिकेशन ही क्यों पकड़ना है, या मेरा क्वालिफाई क्यों नहीं हो, क्यों नहीं ये सोच सकता कि यार दिसंबर क्वालिफाई करेंगे। कभी उसको सोच के मुस्कुरा के देखो, अच्छा नहीं लगेगा? हाँ यार दोस्तों को बताएंगे, स्टेटस अपडेट करेंगे, पीएचडी ज्वाइन करेंगे, मजा आएगा, फेलोशिप। कभी पॉजिटिव सोच के तो देखो, सोचते ही नहीं हो क्योंकि एटीट्यूड की गड़बड़। और यहां से जिस दिन सोचना शुरू कर दिया, बॉडी अपने आप उधर चलने लगेगी। और इसके लिए मैं, मैंने बहुत बार पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी की बात करी। आप कभी फिजिक्स पढ़ोगे उसमें रेजोनेंस का कॉन्सेप्ट आता है, और मैं इस पे बहुत लेक्चर्स ले चुका हूं, बहुत सारे स्टडीज भी कर चुका हूं।
हमारे, आपने भी पढ़ा होगा ब्रेन से फ्रीक्वेंसी निकलती है और जब दो फ्रीक्वेंसी का वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी सेम होती है तो वो आपस में रेजोनेट करती है। सिंपल शब्दों में बोला जाए पोलर पोलर वाला कॉन्सेप्ट जैसा है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। आपके ब्रेन से जो एनर्जी निकलेगी वही दूसरे एनर्जी को डिसॉल्व मतलब अपने साथ लेके आएगा। अब आप नेगेटिव ही सोचोगे दिन भर बैठ के कि मेरा नहीं होगा, तो आपको लगता है कि आपकी ब्रेन की जो एनर्जी निकल रही है वो पॉजिटिव निकल रही है, कब तक नहीं निकल रही है। तो अट्रैक्ट क्या होगा, नेगेटिव ही होगा, क्योंकि आपके ब्रेन की एनर्जी रेजोनेट नेगेटिव से ही होगी। तो फिर कहोगे कि हम बहुत कुछ किए लेकिन हो नहीं रहा है सर, जिंदगी बेकार हो गई, नेगेटिव। अरे कभी पॉजिटिव सोचा ही नहीं, दिन भर बैठ के नेगेटिव सोचोगे तो कैसे पॉजिटिव होगा। इसीलिए कम से कम कुछ नहीं तो थॉट तो आपके कंट्रोल में है, कुछ तो कंट्रोल, अगर नहीं भी है तो कुछ तो उसको समझाओ। लेकिन बैठ बैठ के नेगेटिव बोलते रहते। और अगर नहीं बोल सकते अच्छा तो कम से कम नेगेटिव मत बोलो। मदर टेरेसा की बात याद है, उन्होंने कहा था कि किसी को जो है अगर ये बोल रहा हो कि यू आर बैड, तो आप उसको बुरा मत बोलो, उसको ये बोलो यू आर नॉट गुड, क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो बैड वर्ड को बुरी इमेजेस से तुरंत मैप कर लेगा, बुरी इमेजेस सब कुछ थॉट्स आने लगेंगे। नॉट गुड में नॉट का कोई इमेज नहीं होता। जब भी आप यू आर नॉट बोल, नॉट गुड बोलोगे तो नॉट का ब्रेन में कोई मैप नहीं आएगा, कोई नॉट का क्या इमेज होगा, लेकिन गुड का इमेज बनेगा। तो यू आर नॉट गुड भी एक अच्छी चीज होती है। ये आप समझिए, नेगेटिव को भी सही तरीके से कहना। आपका ब्रेन बहुत पावरफुल है, आप यूज करके देखो। और मैं लिटरली बता रहा हूं यार, ये सब Csir आपको लगता होगा कि ये मैं 10 मिनट लेके जो बोल रहा हूं ना, ये बहुत इंपैक्टफुल है, जिस बंदे को समझ में आ जाएगा। ये बाकी तो 6 महीने मुझे पढ़ाना ही है, चार साढ़े चार महीने पढ़ाने हैं, मैं पढ़ाता रहूंगा, चलता चला जाऊंगा। शुरुआत की क्लास है, फिर से समझा रहा हूं, और जिसको समझ में आ जाएगा, आप अपनी पूरा फ्यूचर बदल सकते हो अपने सिर्फ थॉट से, पूरा फ्यूचर। और मैं लिटरली कई जगहों पे इसका एग्जाम्पल बता चुका हूं, मैं उस एग्जाम्पल को फिर से आपके सामने कोट कर दे रहा हूं। मैं अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली देखा हूं। मेरा, मैं बता दूं कि मुझे अपना घर बनाने का बचपन से सपना था, ठीक है। मेरे, मेरा जो पुराना घर था वो बहुत कंबाइंड घर था और गांव में था, ठीक है, गांव मतलब बहुत वो था। तो मुझे हमेशा से ऐसा, मैं जब भी किसी बनते हुए घर को देखता, कंस्ट्रक्शन को देखता, कहीं पे अगर कोई कंस्ट्रक्शन होता, बचपन से मुझे हमेशा ये चीज लगती कि यार कभी मैं अपना घर बनाऊंगा। और लिटरली वो चीज आ गई। मैंने कभी उसके लिए सोचा नहीं था कि मैं कभी वो कर भी पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। और वो कब हो गया, कैसे हो गया, मतलब वो सारी चीज हो गई और मुझे सपने जैसा लगता है कि मैंने उसको अचीव भी कर लिया। और मैं लिटरली ये चीज फील कर पाया हूं कि किसी चीज के बारे में अगर आप सिर्फ सोच रहे हो ना, आप वो एक लाइन बोली जाती है ना कि अगर आप किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो सारी कायनात उसे मिलाने में लग जाती है। वो कायनात एनर्जीज है, वो फ्रीक्वेंसीज है। सोचिए जो चाहिए साइंटिस्ट बनना है तो साइंटिस्ट को विजुलाइज करिए कि अरे यार हम साइंटिस्ट बने, विजुलाइज करो, अच्छी चीजें विजुलाइज करो, होंगी, अभी नहीं होंगी तो इवेंचुअली कुछ अच्छा होगा, थोड़ी देर में होगा लेकिन होगा। अगर अच्छी चीज विजुलाइज करोगे तो, अच्छी चीज सोचोगे तो। दुनिया को दिखाने के लिए अच्छा नहीं बनना है, अपने आप को जब मिरर में देखते हो ना, एक कहानी, एक लाइन बहुत अच्छी बोली जाती है कि ताउम्र हम ये गुस्ताखियां करते रहे, धूल चेहरे पे थी आईना साफ करते रहे। ठीक है, कई बार जो है सिर्फ अपने जो है चेहरे को हम नहीं साफ कर पाते, पूरी दुनिया को सही करने में, पूरी दुनिया को दिखाने में लगे रहते। ये मैटर ही नहीं करता कि आप फेसबुक के स्टेटस पे क्या डालते हो, आप दूसरों के को क्या, आप जब खुद को आईने में देखते हो तो खुद से क्या कहते हो, आप अपनी अंतरात्मा से क्या कहते हो कि आप कुछ कर सकते हो कि नहीं। अगर वहां पे आपने अपने आप को सही पकड़ लिया, अपने एटीट्यूड को सही कर लिया, मैं, आप लोग मेरी बातें सुनते होगे तो मैं कई बार बोलता हूँ यार मैं बहुत बुरा इंसान हूं, या मैं अच्छा इंसान नहीं हूं, मैं ये वो नहीं हूं, या मैं अच्छा टीचर नहीं हूं, मैं ये नहीं, लेकिन मैं इंटरनली आज बत, आज तक अपने आप को बुरा नहीं बोलता हूं। जब मैं मिरर में देखता हूं मैं एक ही चीज बोलता हूं, मैं कर लूंगा, आज नहीं तो कल कर लूंगा, चाहे जैसे कर लूंगा, जो मुझे चाहिए मुझे करना है, दैट्स इट। कैसे होगा मुझे नहीं पता, लेकिन कर रहा हूं, कुछ ना कुछ रास्ता निकल ही आएगा, और आ, आज तक निकल आया है, और आप भी निकाल सकते हो यहां से। पावरफुल है, यूज करिए प्लीज, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव चीजें सोचिए, और अगर नहीं बोल सकते, नहीं सोच सकते, तो कम से कम नेगेटिव को रोक दीजिए, मत बोलिए, मत सोचिए, और आ रहा है तो इग्नोर मारिए। अगर नेगेटिव थॉट आ भी रहे हैं तो जस्ट इग्नोर इट कि नहीं मुझे बोलना नहीं है, मुझे सोचना नहीं उसके बारे में, ठीक है, आया गया, बात खत्म, दैट्स इट। ठीक, चलिए आपका ज्यादा समय लेने के लिए मैं क्षमा चाहूंगा, यूनिट कन्वर्जन पे आ जाते हैं। हालांकि मेरा जो मोस्ट टॉपिक था आज के लेक्चर का समाप्त हो चुका है, इसलिए मैं समय ले लिया। अगर मेरे पास कंटेंट पढ़ाने को होता तो मैं डेफिनेटली ये बोल नहीं रहा होता, मैं अपना लेक्चर ले रहा होता। आज का जो मेरा टारगेट था वो लगभग समाप्त हो गया। ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो है मैं आपको दे रहा हूं सो that कल की क्लास में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसलिए देखो ये यहां पे जब आप देख रहे थे तो नया टाइटल शुरू हो गया था, ठीक है। फिलहाल के तौर पे यूनिट कन्वर्जन के ऊपर वापस बात करने की कोशिश करते हैं। फैमिली मेंबर्स नेगेटिव हो तो क्या करे सर? कोई नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होता दोस्त। आपको आधा मोटिवेशन, आधा चीजें जो है ऑलरेडी लोग बत, ये सब नेगेटिव पॉजिटिव डाइकोटमी से बाहर निकलो। कोई चीज जो है वो कभी भी डाइकोटमी पे नहीं होती, ठीक है। कोई चीज अच्छी या बुरी नहीं होती, कोई चीज कहीं जिंदगी में सिर्फ सुख या दुख नहीं होता, कोई चीज सिर्फ पॉजिटिव या निगेटिव नहीं होती, हमेशा एंड में होती हैं चीजें।
कोई चीज एक समय पे अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। लाइफ में एक ही टाइम पे सुख भी हो सकता है, दुख भी हो सकता है। एक ही जगह पे एक ही इंसान पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। आपके लिए पॉजिटिव है, किसी और के लिए नेगेटिव है। जैसे आपके पिताजी किसी को पीट के आ रहे हैं जिसने आपको छेड़ा था, तो उसके लिए तो वो पिताजी बुरे हो गए, लेकिन आपके लिए वो अच्छे थे क्योंकि उसने आपको छेड़ा था। तो वो एक पिताजी एक ही एक्शन अलग अलग के लिए अच्छे और बुरे हो जाते हैं। मैं अभी बोल रहा हूं तो कई बच्चों के लिए जो है मैं अच्छा लग रहा हूं कि कई अच्छी बात बोल रहे हैं, लेकिन अभी कुछ बच्चों का समय वेस्ट हो रहा होगा तो वो मुझे गाली दे रहे होंगे मनोमन कि अरे यार ये क्या फालतू की बात, हम जैसे नहीं जानते हैं क्या हम जैसे। तो यही चीज है, एक ही इंसिडेंट अच्छा और बुरा दोनों हो सकता है, एक ही इंसिडेंट पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है। मैं बस समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अपने मन से ये चीज निकाल दो कि नेगेटिव चीज बुरी होती है। नेग-, कई लोगों के मन में ऐसा होता है नेगेटिव चीज बुरी होती है, नेगेटिव चीज। अरे भाई आपको एक सिंपल स-, स-, तरीके से बताऊं, आपको शरीर में दर्द होता है, कहीं पे कुछ भी चोट लगे, अगर वो दर्द होना, अगर आपको लगता है यार दर्द हो रहा है, फीवर हो रहा है, मैं आपको पता होगा कि फीवर होना बॉडी का एक बहुत अच्छा सिम्टम है। हम दवाई देके पैरासिटामोल देके उसको बेकारते हैं, वो गड़बड़ चीज है, क्योंकि फीवर एक अलार्मिंग सिग्नल देता है। अलार्मिंग सिग्नल का मतलब ये बताता है कि हमारी बॉडी में कुछ गड़बड़ है। एग्जैक्टली जब बॉडी में कुछ कटेगा, जलेगा, अगर मैं आपको आग में फेंक दूंगा आप जल जाओगे, पता तक नहीं चलेगा, आपको सेंस ही नहीं होगा। तो आपका जो सेंसेशन है आपको एक सिग्नल देता है। वैसे ही आपके जो नेगेटिव चीजें हैं वो आपको एक सिग्नल देती हैं। बॉडी के लेवल पे दर्द, मन के लेवल पे जो है टेंशन या स्ट्रेस, और बेसिक लाइफ के लेवल पे फेलियर, ये तीन चीजें होती है जो सिग्नल का काम करती हैं। अगर बॉडी में कहीं दर्द हो रहा है तो उसका सिग्नल है कुछ गड़बड़ है, सही करो। मन के लेवल पे दुख हो रहा है तो इसका मतलब है कुछ गड़बड़ है, नेगेटिव हो रहा है, सही करो। और अगर लाइफ के लेवल पे फेलियर हो रहा है तो मतलब कुछ गड़बड़ है, सही करो। ये अलार्मिंग सिचुएशंस है। और लाइफ के दोनों हिस्से हैं, अगर कहीं पे दिन है तो रात होना लाजमी है, नहीं तो दिन की वैल्यू क्या रह गई। और नेगेटिविटी आपके सिग्नल देता है कि कुछ गड़बड़ है, ठीक करो। अगर वो ना हो तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहीं गड़बड़ हो रहा है। आप क्यों ऐसे सोचते हैं नेगेटिव बुरी है? Negative is a alarming thing, जागने के लिए होता है, जाग जाओ, दैट्स द मोटिवेशन कि अब ये चीज हो रही है। और कहीं पे आप अपने मन में ये सब रखो, पॉजिटिव नेगेटिव ये सब कुछ नहीं होता, एक पूरा स्केल होता है। और ये सब चीजें छोड़ दो, मतलब just live your life, just do your work, that's it. Positive negative, दुख सुख, ये सब बकवास बातें होती हैं, इमोशंस होती हैं, इमोशंस को लोगों ने बांट दिया है। ठीक, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है सर, मुझे प्रॉब्लम हो रही, टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, मैं उसे छोड़ दे रही हूं, मुझे कुछ नहीं आ रहा। मत छोड़ दो भाई, बट ठीक है, क्योंकि बहुत सही है छोड़ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब बहुत सारे लोग चैट बॉक्स में लगे हुए हैं, मैं पढ़ा देता हूं भाई, क्योंकि आप लोग अपने ही मन की जो है वो बातें करते रहेंगे। ठीक है।